तो दोस्तों आज हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसी अदाकारा जिनको आपने बॉलीवुड में भी देखा है, सीरियल्स में भी देखा है, कॉमेडी शो के अंदर भी देखा है, पर एक चीज़ में मैं 100% गारंटी देता हूँ नहीं देखा होगा, वो है कंट्रोवर्सी। अब Upasana Singh जी अपनी नई मूवी लेके आ रही हैं बतौर एज अ प्रोड्यूसर, और इस मूवी में इनका काफ़ी पैसा भी लगा हुआ है और इसी को लेकर कंट्रोवर्सी भी एक नई खड़ी हो गई है। तो चलिए जानते हैं Upasana Singh जी से आखिर क्या है सारी कंट्रोवर्सी।
आ, वैसे तो आप आप सबको पता चल ही चुका है कि मैंने एक फ़िल्म बनाई है पंजाबी जिसका नाम है बाईजी कुट्टनगे, और ये पंजाब की सब सबसे बड़ी फ़िल्मों में से है, जिसमें कि डायरेक्टर वहाँ के सबसे फेमस डायरेक्टर हैं समीप कांग, जिन्होंने कॉमेडी में मतलब बहुत महारत हासिल की है, उनकी फ़िल्में सुपरहिट हैं। और देव खरौड़ जो कि वहाँ के सुपरस्टार हैं वो बाईजी हैं। मेरा बेटा नानक सिंह उसमें डेब्यू कर रहा है, गुरप्रीत घुग्गी हैं, मैं हूँ, हॉबी धारीवाल हैं और भी बहुत सारे लोग हैं। और Harnaaz Kaur Sandhu नानक सिंह के साथ वो भी मतलब न्यू कमर है, एक इसमें काम किया है उन्होंने। तो Harnaaz Kaur Sandhu को मैंने उस टाइम दो फिल्मों में लीड रोल में रखा जब वो स्ट्रगल कर रही थी और छोटे-छोटे रोल्स कर रही थी। तो वो अपनी मदर के साथ आई थी और उन्होंने कहा कि हमें काम की बहुत सख्त ज़रूरत है, मतलब हम अपनी, मेरी बेटी को एक्टिंग में शौक़ है। तो मैंने उनको चांस दिया और चांस मैंने सिर्फ फिल्मों में ही नहीं दिया, मेरे दिल में भी चांस दिया। मेरे, वो मेरे ही घर पे आके रहती थी बॉम्बे में, मैंने बच्चों की तरह उसको ट्रीट किया। और मेरा अब क्या है कि Harnaaz Kaur Sandhu मिस यूनिवर्स बन गई हैं और अब जब मेरी फिल्म बाईजी कुट्टनगे रिलीज़ होने जा रही है 19 अगस्त को, मैं उनको बार बार 5 महीने से मैं उनको लगातार कांटेक्ट कर रही हूँ, मैसेज कर रही हूँ, व्हाट्सअप कर रही हूँ, मेल्स कर रही हूँ, वो मेरी किसी चीज़ का कोई जवाब नहीं दे रही हैं। मैंने उनको लीगल नोटिस भी भेजा अभी से 4-5 महीने पहले, तो लीगल नोटिस का भी जवाब नहीं दिया। मैं नहीं चाहती थी कि मेरी और हरनाज के बीच में क्या प्रॉब्लम, प्रॉब्लम तो मेरे उसके साथ कुछ भी नहीं है कि लोगों को ना पता चल जाए किसी तरह से कि ये Upasana Singh के साथ हो रहा है और वो इतनी बड़ी हस्ती बन चुकी हैं। तो मैं नहीं चाहती थी कि किसी भी लड़की के ऊपर कोई भी ऐसा एलिगेशन भी आए कि कुछ, लेकिन मैं मिन्नतें करके तंग आ गई, बहुत कोशिश कर ली, सब मेरे एक्टर्स ने, मेरे डायरेक्टर्स ने सब कुछ करके देख लिया, लेकिन वो किसी का मेरे मसले में रिप्लाई नहीं देती हैं। तो मेरे पास अब कोई चारा ही नहीं बचा है कि मुझे कोर्ट में जाना पड़ा पड़ा। मेरी फिल्म ये 27 अ, अ, मैं अपना हाँ ट्वेंटी सेवन्थ मई में इतनी टेंस हूँ कि मैं वो भी भूल जाती हूँ। ट्वेंटी सेवन्थ मई को रिलीज़ होने वाली थी, मेरी प्रमोशन हो चुकी थी, मेरे पोस्टर्स छप चुके थे, सब कुछ हो चुका था, सोशल मीडिया पे सब लोगों ने शेयर कर दिया था, लेकिन मैंने डेट सिर्फ इसलिए आगे बढ़ा दी कि शायद हरनाज आगे जाके डेट दे दे। लेकिन अब जबकि कोर्ट में भी केस हो गया है, अभी तक भी उनकी तरफ से कोई रिप्लाई नहीं आया। वो सिर्फ टाइम ले रहे हैं ताकि फिल्म रिलीज़ हो जाए, उनको प्रमोट नहीं करना पड़े।
तो उपासना जी, इन सारी चीज़ों को लेकर जो ट्रोलिंग भी करी जा रही है आपकी, पर वहीं देखें तो ऑनलाइन सपोर्ट जो वन साइडेड आपके लिए, जनता आपको खूब प्यार दे रही है और काफ़ी इसको फिल्म के ट्रेलर को भी काफ़ी मतलब इंजॉय कर रही है, तो आपका इस बारे में क्या कहना है?
बस यही चीज़ मेरे को हौसला दे रही है इस वक्त। मतलब मैं इस टाइम इतने ज़्यादा, मैं अपनी पूरी लाइफ में इतने प्रेशर में नहीं रही जितना मैं इस वक्त हूँ, क्योंकि मेरा बहुत हार्ड अर्न मनी, मैंने बहुत मेहनत से जो पैसा कमाया वो मैंने इस फिल्म में लगा दिया।
जी।
मुझे अभी बहुत सारा लोन लेके ये फिल्म पूरे वर्ल्ड में मैं रिलीज़ कर रही हूँ। फिल्म बड़ी, बड़े बजट की है, सब कुछ है, लेकिन जो ऑडियंस मुझे प्यार दे रही है ना, मेरा ट्रेलर आया, मेरे मेरे गाने आए, वो जो उसके लिए उनका उनका प्यार, उनके जो मैसेजेस आ रहे हैं कि उपासना जी कोई आपके साथ खड़ा हो नहीं हो, हम आपके साथ खड़े हैं।
जी। जी जी।
आपने भी पढ़े होंगे वो मैसेजेस, वो मुझे इतना तसल्ली देते हैं कि मैंने इतने साल जो बिताए हैं, जो प्यार बनाया ऑडियंस में, आज वो मेरी सपोर्ट कर रहे हैं।
जी जी।
पूरी प्रेस, पूरा मीडिया, वो सब मेरे साथ खड़े हैं, क्योंकि मैंने अपने तीस साल तकरीबन अपनी पूरी लाइफ के लोगों को हंसाने में, लोगों का ये प्यार बटोरने में लगाए हैं। ठीक है, उन्होंने मुझे कभी कोर्ट में जाते, कभी कुछ ऐसे करते देखा नहीं।
जी जी जी।
एक एक्टर को आप बहुत अच्छा, क्योंकि आजकल तो छोटी सी बात होती है, सारी जगह फैल फैल जाती है।
जी।
किसी ने मुझे कोर्ट जाते हुए या ऐसे काम करते हुए देखा ही नहीं, मैंने किया ही नहीं कभी। तो अब उनको जब ये वाली बात पता चल रही है कि मेरे साथ कितना बड़ा धोखा हो रहा है, आज मुझे ट्रोल करवा रहे हैं, उनके पास पैसा है, वो मुझे ट्रोल करा रहे हैं, मेरे लिए गंदी बातें लिखवा रहे हैं, मैं कोई चीज़ डालती हूँ वो गंदा लिखते हैं, लेकिन उनको ये पता होना चाहिए कि जो मेरी रियल ऑडियंस है, जो मुझे प्यार करते हैं लोग, वो उसका जवाब जो लिख के देते हैं उनको वो पढ़ें आप, फिर आपको पता चलेगा कि ये सब खरीदने से और मेरे को गालियाँ निकलवाने से, शेम ऑन Upasana Singh, ये करने से कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि उनको पता है मैं क्या हूँ।
जी।
अगर आप ऐसा कह दोगे तो क्या लोग मुझे प्यार करना छोड़ देंगे? वो मुझे जानते हैं। तो मैं बहुत कुछ किया जा रहा है, अभी बहुत सारी चीज़ें तो मैं बोल भी नहीं पा रही हूँ, बहुत कोशिशें चल रही हैं। ठीक है, आपके पास पैसा है, बहुत कुछ है, लेकिन मेरे साथ भगवान है।
तो Upasana ji, being a female, Indian court का वो सिनेरियो काफ़ी हॉरिफिक रहा होगा आपके लिए वहाँ पे जब आप गए थे, और आपने जैसा बताया कि उनकी मदर आपके पास आई थी कि आप मेरी बेटी को चांस दीजिए, तो आपका उनकी मदर से भी कोई कांटेक्ट नहीं हो पाया या कोर्ट में भी कोई आया नहीं, कोई उनकी लीगल टीम की तरफ से नहीं आया कोर्ट में?
कोई भी नहीं आया और अभी तक भी कोई मैसेज नहीं है। और उनकी मदर को भी हमने कांटेक्ट करने की कोशिश की, मेरा तो कोई फ़ोन कोई उठाते नहीं है। और हमारे एक एक्टर हैं, उन्होंने भी उनको फ़ोन किया था, मेरे पास वो सब है मैसेज उन्होंने जो उनको किया।
जी।
तो पहले हेलो हाय ऐसी बातें, वो मेरे एक्टर ही हैं फिल्म के, वो करते रहे उनके साथ। जिस टाइम उन्होंने बोला ना कि Upasana Singh जी की फिल्म की प्लीज़ प्रमोशन की डेट दे दीजिए, उन्होंने उसके बाद से वो जैसे व्हाट्सअप चैट होती है वो बंद कर दी।
जब ये वाला मैसेज आया। वो सब है हमारे पास। हमारे पास बहुत सारी चीज़ों के प्रूफ हैं हमारे पास, सारे जो मैंने उसको मेल्स किए हैं, 20-25 मेल्स, वो सब हैं हमारे पास, जिसमें मैं मिन्नतें कर रही हूँ कि Harnaaz Kaur Sandhu सिर्फ 5 दिन दे दे, प्लीज़ दे दे, मेरा बहुत नुकसान हो रहा है। और आप देखिए उसने इसमें भी नहीं किया। अब मेरी फिल्म बाईजी कुट्टन के 19 अगस्त को रिलीज़ पे है और मेरे को अभी तक भी कोई जवाब नहीं है उनका। मैं क्या करूं बताइए आप।
जी उपासना जी, मेरा आपसे आखिरी सवाल है, मुझे पता आप थोड़े अलग जोन में चली गई हैं। आपके बेटे की ये डेब्यू मूवी है, तो बतौर कलाकार, नॉट बीइंग अ मदर, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा?
जी। देखिए, मैं नानक के लिए, जैसे मेरी मदर ने जब मुझसे पूछा था तो मैंने बोला मुझे एक्ट्रेस बनना है। उस टाइम तो कोई एक्ट्रेस को अलग ही नज़रों से देखा जाता था, फिल्म लाइन को अलग नज़रों से देखा जाता था, सरदारों की लड़की वो भी। तो मेरी मदर ने उस टाइम भी कहा था कि जो सारे लोग खिलाफ हो गए थे, हमारे सारे रिलेटिव्स, तो मम्मी ने बोला था कि मेरी बेटी जो चाहेगी ना, उसका जिस चीज़ में इंटरेस्ट है वो वही करेगी, और मुझे पता है, मुझे अपने बच्चों के ऊपर यकीन है। सेम चीज़ मेरी है, क्योंकि मैंने नानक को पूछा कि आप क्या बनना चाहते हो, तो उसने बोला मुझे एक्टर बनना है। छोटा था तभी बोला था उसने मुझे। तो मैंने उसको बोला इसके लिए तुम ये मत सोचना कि तुम्हारी माँ तुम्हें एक्टर बना सकती है, एक्टर तुम्हें खुद ही बनना है। हाँ, मैं तुम्हें रास्ता दिखा सकती हूँ कि तुम डांस की ट्रेनिंग लो, तुम फाइट्स की ट्रेनिंग लो, तुम स्विमिंग सीखो, तुम हर हर गेम के अंदर पार्टिसिपेट करो, क्योंकि क्या पता आपको कब कौन सा रोल करना पड़े। तो मैं इसमें आपको पूरी तरह से मदद कर सकती हूँ, लेकिन मैं आपको एक्टर बना नहीं सकती हूँ, वो आपको खुद। तो उसने बोला कि मैं अपने दम पे बनूंगा। आज पंद्रह साल हो गए उसको ट्रेनिंग्स लेते हुए, आज वो हर तरह का डांस कर सकता है, जो लड़कियां करती हैं ना हील डांस, वहाँ तक भी वो कर सकता है। वो उस तीन साल से फ्लाई जोन टाइगर श्रॉफ जी ने खोला हुआ है, तो वो सारे फ्लिप्स और वो सब जो होती हैं, किक्स जो होती हैं, वो सब, वो सब कुछ वो उसने ट्रेनिंग ली है। उसने वो स्विमिंग करता है, वो फुटबॉल सीखा है, उसने बहुत मेहनत की है और वो अपने कॉलेज के बाद लगातार ये काम करता है। उसने कितने अवार्ड्स जीते हैं अभी तक, कॉलेज के जो फंक्शंस होते हैं वो सारा ऑर्गेनाइज वो करता है, सब कुछ वो सिखाता है। सो, मैंने ऐसे ही नहीं उसको बोला कि चलो तू एक्टर बन जा, तो ये कर ले। मेरे जितने अवार्ड्स मुझे मिले हैं उससे डबल अलमारी है उसकी जिसमें उसके अवार्ड्स पड़े हैं। सो, उसने बहुत मेहनत की है यहाँ तक पहुँचने के लिए। उसकी मेहनत डिफरेंट तरह की है, ये नहीं कि उसको काम लेने के लिए, लेकिन उसको उसके ऊपर इस टाइम उसके ऊपर भी बहुत स्ट्रेस है।
जी जी जी
मतलब लोग उसको ऐसे देखेंगे कि ये Upasana Singh का लड़का है तो वो अच्छा एक्टर होना चाहिए, और लोगों को चांस भी मिलता है।
जी जी जी
जैसे कोई नया आता है ना, उसको दो सीन मिल जाते हैं पहले, फिर वो शायद कभी अच्छा नहीं कर पाता तो उसके बाद चार सीन मिलते हैं, कुछ और मिलता है। जब तक वो उस लेवल पे एक हीरो के लेवल तक पहुंचता है, वो ट्रेंड हो चुका होता है, लोगों की एक्सपेक्टेशंस नहीं होती। लेकिन जो हमारी फिल्म लाइन के बच्चे होते हैं, जो प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स, एक्टर, उनसे एक्सपेक्टेशंस होती हैं पहले से ही, और वो उसको उसी नाप तोल से देखते हैं कि अरे Upasana Singh को उनको ये नहीं पता कि वो तीस साल से काम कर रही है ना, और नानक तो अभी फर्स्ट वो कर रहा है, लेकिन वो उसी नज़रिए से देखेंगे कि उसका बेटा है।
बहुत ज़्यादा।
तो मैंने नानक के ऊपर बहुत प्रेशर है इस बात का कि वो ना ऐसा, इसलिए उसने मेहनत भी बहुत की है। बाकी तो ऑडियंस पे है। अभी जितना जो उसका गाना आया है Harnaaz Kaur Sandhu के साथ कंगना, उसमें उसके डांस को बहुत लोगों ने लाइक किया, वो ट्रेलर जो आया है तो उसके कमेंट्स वो मुझे सुनाता है, मम्मी देखो, मम्मी देखो क्या लिखा, मम्मी देखो क्या लिखा है, तो वो पढ़ के मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। लेकिन बाकी जो मेन जो है उसका एग्जामिनेशन और जो जज हैं वो तो ऑडियंस है, और वो उन्नीस अगस्त को पता चलेगा जब बाई जी कुट्टनगे रिलीज़ होगी।
जी। उन्नीस अगस्त को आ रही है। तो मैम न्यूज़ इंडिया की तरफ से आपकी मूवी को बहुत बहुत बेस्ट विशेस और अ, मेरा पर्सनली मानना है कि ये मूवी सुपर डुपर हिट होगी।
Thank you, thank you so much, thank you ji, thank you.
Thank you.